मॉर्निंग गाइस, Sarojini Nagar के हमारे को नए व्लॉग में आपका स्वागत है। सामने गेट नंबर तीन है, इसी से हम एंट्री करेंगे। मेट्रो स्टेशन का गेट नंबर एक है, जहाँ से मैंने एग्जिट लिया था, वो रोड साइड के दूसरी तरफ पड़ता है। बस बीच में एक ये स्ट्रेट रोड है और इसी रोड पे आप आगे जाओगे ना, जहाँ पे वो एक रिक्शा वाला खड़ा है, वो गेट नंबर टू है। जस्ट इतना डिफरेंस है गेट नंबर तीन में और गेट नंबर दो में। अगर आप अर्ली मॉर्निंग पहुंच जाते हो साढ़े दस बजे के करीबन करीबन दस बजे, तो कुछ इस तरीके का नज़ारा होता है। Shop no one zero one के बाहर भी आपको काफी अच्छे कॉस्मेटिक आइटम देखने को मिलेंगे और सब्जी मंडी वाली लाइन में ना तीन चार जगह आपको ना कॉस्मेटिक चीजें देखने को मिलेंगी। Fifty rupees in nail paint का प्राइस रहता है। वेट वाइप चाहिए उनका भी फिफ्टी रुपीज है। मेकअप ब्लेंडर सब पचास रुपए की रेंज में मिलते हैं। जो नेल पेंट की क्वालिटी होती है वो काफी ज्यादा अच्छी होती है। इनके पास ट्वेंटी फाइव रुपीज वाली भी नेल पेंट्स होते हैं। अगर किसी को ट्वेंटी फाइव वाली लेनी है तो वो भी आप ले सकते हो। बाकी जो फिफ्टी वाला कलेक्शन था ना, जो शेड्स थी फिफ्टी में, वो बहुत ही ज्यादा अच्छी थी। इनके पास ना काफी ज्यादा अच्छी चीजें होती है, लाइक आपको मेकअप ब्रशेस, आई लैशेस कुछ भी चाहिए ना, सब फिफ्टी रुपीज में मिल जाएगा। Shop no one zero nine पे आपको टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में काफी अच्छे टॉप मिलेंगे। जो टॉप का कलेक्शन था वो सारा का सारा टू फिफ्टी रुपीज का था। एक्सपोर्ट लेन में आपको ना बेसिकली काफी ज्यादा अच्छी शॉप नजर आएंगी, जिन पे आपको डेनिम का कलेक्शन, टी शर्ट्स का कलेक्शन, टॉप वगैरह की वैरायटी काफी ज्यादा देखने को मिलेगी। इसीलिए जिन लोगों को वेस्टर्न वियर खरीदने होते हैं ना, मैं उनको सजेस्ट ही एक्सपोर्ट लेन करती हूँ, क्योंकि उसका रीजन एक तो ये है कि उसमें आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। अगर आपने कोई वीडियो ना भी देखी है ना, तब भी आप बहुत इजीली शॉपिंग कर लोगे, वहां पे सारी चीजें अवेलेबल होती है। और सबसे मेन चीज जो मैं एक्सपोर्ट लेन सजेस्ट करती हूँ उसका रीजन ये है दूसरा कि वो गेट नंबर तीन के बिल्कुल पास है और गेट नंबर टू ए के भी पास है। एक्सपोर्ट लेन में Shop no एक सौ बाईस के बाहर एक डिस्प्ले लगा था जिसपे बहुत सुंदर मिनी स्कर्ट्स थी और बहुत सुंदर ही शॉर्ट्स थी। शॉर्ट्स टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में थी और थ्री फिफ्टी रुपीज की रेंज में मिनी स्कर्ट थी। अगर आपको भी डेनिम में मिनी स्कर्ट पहनना बहुत पसंद है ना, तो आपके लिए बहुत ज्यादा वैरायटी पूरे Sarojini Nagar में भरी हुई है। और इस टाइम पे तो जो टॉप का कलेक्शन है वो भी बहुत अच्छा है और टी शर्ट का कलेक्शन तो किसी से छिपा ही नहीं है। अगर आपको चाहिए है कुछ अलग चिकनकारी में टॉप वगैरह ट्राई करने, Shop no one forty पे जाओ, टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में थे। टू हंड्रेड रुपीज की रेंज में आपको फॉर्मल पैंट्स मिल जाएंगी। जो क्रॉप टॉप होते हैं वो भी दो सौ ढाई सौ रुपए में रहते हैं। इस तरीके की शर्ट आपको नजर आएंगी। ये क्रॉप में होती है, सेमी क्रॉप में पहनने के बाद काफी अच्छी लगती है।
आप हाई वेस्ट Jeans के साथ भी पहन सकते हो। बॉडी कॉन भी थे इस वाली शॉप पे थ्री फिफ्टी रुपीज के रेंज में। अगर आप इस तरीके के टॉप वगैरह सेंडोज लेते हो वो आपको हंड्रेड रुपीज ईच पड़ेगी। ये ऊपर वाला टॉप वन फिफ्टी रुपीज का भैया देने को तैयार हो गए थे, बट इन्होंने प्राइस थ्री फिफ्टी रुपीज बोला था। तो आप इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखें, कहाँ पे क्या चीज कितने की मिलती है या किस तरीके के टॉप का क्या प्राइस रहता है, ताकि जब आप मार्केट में जाओ तो आपको एक बार्गेनिंग करने में हेल्प हो। व्हाइट जो टॉप होते हैं ना वो काफी ज्यादा अच्छे और बढ़िया क्वालिटी के आपको कुर्ते वगैरह मिल जाते हैं दो सौ रुपए तक की रेंज में। शॉप नंबर 133 पड़ता है सब्जी मंडी वाली लाइन में। जब आप कॉर्नर पे पहुंचने वाले हो जाओगे ना तब बोर्ड भी लगा है इनके पास। शूज का कलेक्शन अच्छा था, हजार ग्यारह सौ रुपए की रेंज में थे शूज। और एक शॉप पड़ती है एक्सपोर्ट लेन में, शॉप नंबर 110, उसका भी शूज का कलेक्शन बहुत अच्छा है, मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी दिखाया है। उस वाली शॉप पे भी ग्यारह सौ बारह सौ रुपए में आपको बहुत ही ज्यादा बढ़िया प्रीमियम क्वालिटी के शूज मिल जाएंगे। उसके अलावा ये वाली शॉप मैंने आपको दिखा दी है सब्जी मंडी वाली लाइन में, ताकि आप इजीली पहुंच पाओ। शॉप नंबर 141 पड़ती है साउथ वेयर की तरफ एक्सपोर्ट लेन में, उस पे काफी अच्छे आपको टॉप में वैरायटी देखने को मिल जाएगी। बहुत सारे डिजाइन होते हैं बट हर एक डिजाइन में आपको सिंगल पीस मिलेगा, तो साइज वगैरह थोड़ा सा चेक करके चीजों को ले, आगे पीछे से चेक करें, प्रॉपर पूरा देखने के बाद ही आप इनको पे करें और चीजें खरीदें। टॉप की वैरायटी बहुत अच्छी होती है, Jeans तो आपको बहुत ही ज्यादा बढ़िया मिलती है और फॉर्मल की तो कोई बात ही नहीं, इतनी सस्ती फॉर्मल आपने कहीं नहीं देखी होंगी जितनी सस्ती ट्राउजर सरोज नगर में, वो भी दो सौ ढाई सौ रुपए में कहीं नहीं मिलती है। ये वाली जो टी शर्ट्स थी ना, क्रॉप थी, ये भी टू फिफ्टी रुपीज इनका प्राइस था। इनके पास बहुत सारे ऑप्शन थे क्रॉप में, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हो। पीछे भी आप देखिए डिस्प्ले पे इन्होंने लगा के रखे और सामने तो मैं आपको ऑप्शन दिखाई रही हूँ। तो जो वैरायटी थी ओवरऑल बहुत अच्छी थी, कपड़ा भी बहुत बढ़िया था। अगर आप आओगे ना सरोज नगर शॉपिंग करने तो आपका दिल खुश हो जाएगा। साथ ही में नाइट सूट आपको फोर फिफ्टी रुपीज की रेंज में पड़ेंगे। ऊपर लेमन येलो वाला टॉप वन फिफ्टी रुपीज का था। काफी अच्छे ऑप्शंस थे। बच्चों के लिए भी सॉफ्ट टॉय आपको मिल जाएंगे। गेट नंबर टू ए के पास भी ऑप्शन है और गेट नंबर फोर के पास भी है, तो टू ए वाला ज्यादा पास पड़ेगा गेट नंबर तीन के भी, तो आप वहां से भी हंड्रेड रुपीज की रेंज में ऑप्शंस ट्राई कर सकते हो, जिसमें आपको डॉल्फिन मिल जाएंगे, कैक्टस वगैरह मिल जाएंगे, टर्टल्स मिल जाएंगे, डॉल्फिन मिल जाएगी। काफी सारे ऑप्शंस होते हैं। टेडी बियर में भी काफी अच्छी वैरायटी थी। ऊपर वालों का साइज जिनका बड़ा है ना उनका प्राइस अलग है, बाकी ये ढेरी वाले सारे के सारे आपको हंड्रेड रुपीज की रेंज में थे और काफी ज्यादा बढ़िया और सॉफ्ट टॉय थे। तो अगर आपको भी अपने बच्चों के लिए टॉय वॉय लेना है तो आप यहाँ से ले सकते हो, काफी अच्छी वैरायटी है। बहुत ज्यादा लोग ना मुझे कमेंट करके बोल रहे थे कि शॉप नंबर 139 का कलेक्शन दोबारा दिखाऊं, तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैंने दोबारा से कवर करी ये वाली शॉप। काफी अच्छा इनका कलेक्शन रहता है। सिमिलर चीजें आप बोल भी सकते हो और कई बार चीजें क्या होता है ना आ, कि आपको अलग भी मिल जाती है और मोस्टली इनके पास ढेर होता है तो जो चीज बिक जाती है वो डिस्प्ले से हट जाती है और दूसरी चीज नहीं आ जाती है। आपने पीछे एक Jeans देखी होगी ब्लैक कलर की थी जिसपे प्रिंट था, वो वाली जब मैं लास्ट टाइम गई थी ना तब भी थी, बट कुछ कुछ Jeans का कलेक्शन इन्होंने बहुत ही ज्यादा अच्छा लगाया था। बाकी देखिए आपको इस तरीके की Jeans मिल जाएगी। ये वाली शॉर्ट्स भी बहुत बढ़िया लग रही थी टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में। इस वाली शॉप से अगर आप ना नीज तक की स्कर्ट लोगे ना तो वो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज की रेंज में मिलेगी। थ्री फिफ्टी रुपीज की रेंज में Jeans होती है, थ्री फिफ्टी रुपीज की रेंज में सेमी डांगरी होती है। घर के लिए डेकोरेटिव आइटम चाहिए है, नजर बट्टू चाहिए, ये सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। वन फिफ्टी, छोटे वाला वन टेन रुपीज का था। भगवान जी की जो अलग अलग स्टेचूज होती है ना वो भी आपको यहाँ पे मिलेंगी। गाड़ी में लगाने के लिए ये डॉग सेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा वन फिफ्टी रुपीज की रेंज में। डिस्पेंसर आपको चाहिए है उसमें भी काफी अच्छी वैरायटी थी। हंड्रेड वन फिफ्टी रुपीज में काफी अच्छी क्रॉकरी मिल जाएगी। साथ ही में अगर आपको अपने लिए कुछ घर के लिए स्टेचूज चाहिए हैं तो वो भी बहुत अच्छे यहाँ पे थे। प्राइस रेंज भी काफी ज्यादा अफोर्डेबल थी अगर आप अच्छे से बार्गेनिंग करोगे। टू हंड्रेड रुपीज की रेंज में बच्चों के लिए क्यूट सी बॉटल आपको मिल जाएंगी। साथ ही में अगर आपको कुछ फ्लावर पॉट्स चाहिए हैं तो उसमें भी ऑप्शन है ऊपर की तरफ, तो आप अपने लिविंग रूम के लिए, ड्राइंग रूम के लिए काफी स्मार्ट शॉपिंग कर सकते हो वन फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज की रेंज में। ऑयल बॉटल ये काफी ज्यादा ट्रेंड में है, ये वाली टू हंड्रेड रुपीज की थी, बहुत ही ज्यादा सुंदर बॉटल लग रही थी। Shop no one forty पे मेरी नजर इन शर्ट्स पे पड़ी, काफी ज्यादा कलरफुल लग रही थी, काफी अच्छी लग रही थी। तो अगर आपको भी अपने लिए लॉन्ग शर्ट लेनी है या फिर लॉन्ग शर्ट पहनने का बहुत ज्यादा शौक है, टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में आपको काफी बढ़िया कलेक्शन नजर आएगा। इनको आप ओपन करके पहन सकते हो, टक करके पहन सकते हो, तो काफी अच्छी वैरायटी में आपको यहाँ पे चीजें देखने को मिलेंगी। क्रोसिए वाली जो शर्ट थी वो भी वन फिफ्टी रुपीज की रेंज में थी। ग्रीन, पिंक, वाइट इस तरीके के कलर ऑप्शन यहाँ पे लगे हुए थे। बाकी देखो चीजें ढूंढने से मिलती है, अगर आप सोचोगे सामने डिस्प्ले को देख के मैं चीजें पसंद कर लूं तो ऐसा नहीं होता है। बहुत बार चीजें ना एक के बाद एक हटा के देखनी पड़ती है, सामने वाले को बोलना पड़ता है भैया कुछ और दिखाओ, कुछ और दिखाओ, तब वो नीचे से जो इनके पास सामान रखा होता है ना बंधा हुआ, उसमें से निकालते हैं। बाकी जो टॉप का जो एवरेज प्राइस होता है वो टू हंड्रेड रुपीज रहता है। ये व्हाइट वाला जो टॉप था ना ये मुझे बहुत पसंद आया, इसकी स्लीव्स भी बहुत प्यारी थी। फोन कवर पुराने हो गए, नया फोन कवर चाहिए बट कुछ बढ़िया चाहिए तो Shop no one zero seven के बाहर आपको काफी अच्छे फोन कवर मिल जाएंगे। ये वन जीरो सेवन है एक्सपोर्ट लेन वाली, ना कि सब्जी मंडी वाली लाइन। सब्जी मंडी वाली लाइन से अगर फोन कवर लेने हैं तो Shop no एक सौ छह पे है, ये एक सौ सात है एक्सपोर्ट लेन में। Two hundred rupees, two fifty rupees की रेंज में आपको काफी अच्छे फोन कवर्स मिल जाएंगे। नंबर ऑफ कलर थे, अलग अलग फोन के अलग अलग कवर थे। आईफोन से लेके एंड्रॉयड यूजर अगर आप हो तो दोनों के लिए फोन कवर बहुत ज्यादा अच्छे हैं, तो आप अपने हिसाब से दो सौ ढाई सौ रुपए में आप काफी अच्छे फोन कवर ले सकते हो। इंसेंस के अपोजिट ये वाली शॉप पड़ती है, इस पे बाहर की तरफ इन्होंने व्हाइट शर्ट्स का कलेक्शन, व्हाइट टॉप का कलेक्शन लगा के रखा था। वन फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज की रेंज में दो सौ रुपए में यहाँ पे ट्राउजर मिल जाएंगे। जो फॉर्मल ट्राउजर है ना मार्केट में अच्छे वाले, वो आपको दो सौ ढाई सौ में बहुत इजीली मिल जाएंगे, उससे ऊपर एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं है। वैसे बहुत सारी शॉप पे 150 की भी सेल चल रही होती है, बट उनमें क्या प्रॉब्लम होती है, साइज का इशू होता है। जिनको 30 प्लस वेस्ट आती है उनको चीजें थोड़ी सी देखनी पड़ती है, तो उनके लिए स्पेशली ये सब शॉप्स में दिखाती हूँ। शॉप नंबर 198 हो गया, ये वाली शॉप हो गई 106, 107, 108, इन सब पे आपको फॉर्मल वेयर काफी अच्छा मिल जाएगा। दो सौ रुपए में ऊपर वाले टॉप थे, टेंटेटिव प्राइस है। टी शर्ट शॉप नंबर 185 पे काफी अच्छी थी, उस शॉप के अपोजिट 185 पड़ती है एक्सपोर्ट लेन में। दो सौ रुपए की रेंज में आपको काफी बढ़िया ग्राफिक डिजाइन वाली जो टी शर्ट्स होती हैं, over size T shirts, normal T shirts, दोनों में ही आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। आजकल जो ये कार्टून प्रिंट है या फिर ये जो एनिमेशंस है, ये काफी ज्यादा ट्रेंड में है। आप किसी को भी देखना, सबने ऐसी ही टी शर्ट्स लूज सी बॉयफ्रेंड Jeans के साथ टक करके पहनी होती है और पहनने के बाद काफी ज्यादा अच्छे और स्मार्ट भी लगते हैं। साथ ही में सेम शॉप पे आप क्रॉप टी शर्ट्स में भी ऑप्शन देखेंगे, नॉर्मल टी शर्ट्स में भी ऑप्शन देखेंगे, बट जो प्राइस रहेगा प्राइस will be same. अगर आपको कोई भी टी शर्ट खरीदनी है सबके लिए सेम प्राइस रहेगा। ऑप्शंस बहुत सारे हैं। ओवर साइज में तो आपको बहुत प्यारी टी शर्ट्स मिल जाएंगी। ये वाला प्रिंट भी काफी अच्छा लग रहा था। तो दो सौ रुपए में पूरी मार्केट में धूम मची पड़ी है, सेल चली हुई है। दो सौ, दो सौ की टी शर्ट्स में आपको लोग रोडों पे चिल्लाते नजर आएंगे, बट जो फैब्रिक है वो बहुत अच्छा है। सेम डिजाइन आपको 350 में भी नजर आएगा एक्सपोर्ट लेन में ही कुछ कुछ शॉप में, तो उस चीज का आप ध्यान रखना। स्टफ में जमीन आसमान का फर्क है। तीन सौ साढ़े तीन सौ वाली जो टी शर्ट्स है ना, उनका स्टफ ज्यादा मोटा है एज कंपेयर टू जो आपकी 200 वाली है। 200 वाली का ऑब्वियस सी बात है फैब्रिक जीएसएम जो होगा वो कम होगा, 350 का प्राइस ज्यादा है तो उस हिसाब से फैब्रिक का जीएसएम होता है। तो ये थोड़ा सा क्वालिटी का डिफरेंस है जो आपको भी ध्यान रखना है। बाकी मुझे प्रिंट बहुत पसंद आए और ऑब्वियसली आप लोगों को भी I hope आपको पसंद आ ही रहे होंगे। 150 के टॉप चाहिए फॉर्मल टॉप में, टाइम है बाहर की रिंग में ऑप्शन ट्राई करने का तो जरूर करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों के लिए जो पतले हैं उनके लिए तो बहुत अच्छे अच्छे टॉप मिल जाते हैं। जिनको, अ, साइज थोड़े प्लस में आते हैं वो शॉप से ट्राई करें, क्योंकि आप आराम से शोल्डर्स पे लगा के देख सकते हो, उसकी लेंथ देख सकते हो, प्रॉपर मेजरमेंट आप ले सकते हो। रोड पे रश होता है तो ये सब चीजें ना देख पाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो मैंने आपको बता दिया पतले लोगों को कहाँ से शॉपिंग करनी है और हेल्दी लोगों को कहाँ से शॉपिंग करनी है। I hope जो ये छोटी-छोटी मैं आप लोगों को टिप्स देती हूँ ना, ये आपको समझ आती होंगी, आप इन चीजों को ध्यान रखते होगे। अगर आप ये सब चीजें ध्यान रख के मार्केट में जाओगे, शॉपिंग करोगे, आपकी बहुत हेल्प होगी। ये वाली शर्ट भी अच्छी लग रही थी। शॉप और लोकेशन की अगर मैं बात करूँ तो एक्सपोर्ट लेन में शॉप नंबर 104 और 105।
दोनों के ही सामने वन फिफ्टी रुपीज़ की सेल थी। एक्सपोर्ट लेन में तो आपको इस तरीके के टॉप ना बहुत जगह देखने को मिलेंगे और काफ़ी सही रहते हैं। क्वालिटी भी इनकी सही रहती है, बस थोड़े से सिकुड़े सुकड़े से होते हैं, वो क्यों होते हैं? गठड़ियों में बंधे होते हैं, एकदम से माल बाहर निकलता है तो इनकी हालत ऐसी होती है। बट घर जाके धुलने के बाद, प्रेस होने के बाद काफ़ी सही हो जाते हैं। तो स्मार्ट शॉपिंग करना सीखें। शॉप नंबर 107 पे आपको लेदर की जो स्कर्ट होती है वो मिलेंगी। काफ़ी अच्छी स्कर्ट थी, काफ़ी बढ़िया थी, क्वालिटी बहुत अच्छी थी। दो सौ रुपये में आपको फॉर्मल ट्राउजर्स मिल जाएँगी। फॉर्मल ट्राउजर्स भी काफ़ी बढ़िया थी। तो आप अपने हिसाब से ना, वेस्ट के हिसाब से यहाँ से कलरफुल ट्राउजर्स भी ले सकते हो। अगर ऑफिस गोइंग हो तो काफ़ी अच्छी आप शॉपिंग कर सकते हो। टू फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में mini skirt, three fifty rupees की रेंज में Jeans, दो सौ रुपये की रेंज में आपको टॉप मिल जाएंगे। टॉप भी काफ़ी अच्छे थे। तो एक के बाद एक आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं जो कि देखने में ही अच्छे नहीं होते हैं, यूज करने के बाद भी आपको पता चलता है कि सीरियसली चीज़ें बहुत अच्छी और बहुत सस्ती सरोज नगर में मिलती है। थ्री फिफ्टी में आपको नाइट वेयर सूट मिल जाएगा जिसमें एक टी शर्ट आती है और जो आपकी शॉर्ट्स होती है वो साथ में रहती है। प्रिंट भी बहुत अच्छे थे। और देखिए ये ग्रे वाला जो था ना नाइट सूट, ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। और साइड में भी कुछ कार्टून डिजाइन वाले आपको प्रिंट देखने को मिल जाएंगे जो कि काफी अच्छे लगते हैं। सेम शॉप पे आपको मफलर भी मिल जाएंगे। शॉप नंबर 188 पे आपको काफी अच्छे टॉप वगैरह देखने को मिलेंगे दो सौ रुपए की रेंज में। वैरायटी बहुत सारी थी और बहुत अच्छी वैरायटी में आपको यहाँ पे टॉप मिल जाते हैं। चीजें आपको ढूंढनी पड़ेंगी जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। बट हाँ ये है कि अगर आप एक्सपोर्ट लेन से शॉपिंग करोगे दो सौ रुपए की रेंज में आपको काफी अच्छे शीन के टॉप, फॉर एवर के, ज़ारा के, काफी अच्छे ब्रांड्स के आपको टॉप देखने को मिल जाएंगे। और ये सब चीजें आपको एक्सपोर्ट लेन में ही बहुत अच्छी मिलेंगी। वैरायटी भी वहीं पे बहुत अच्छी होती है। तो कभी भी किसी भी मार्केट में आप जाओ ना, सबसे पहले बहुत सारी वीडियोस को देखो ताकि आपको प्राइस रेंज का, लोकेशन का, डायरेक्शन का एक आइडिया लग जाए। क्रोशिया वाले टॉप भी बहुत अच्छे आए थे। ये पिंक वाला टॉप भी लाइनिंग में बहुत अच्छा लग रहा था। फॉरएवर 21 का ये टॉप बहुत ही ज्यादा सुंदर था। येलो वाला टॉप भी बहुत अच्छा था। ये सारी शॉप्स मैंने जितनी भी आपको दिखाई है ना, ये एक्सपोर्ट लेन में है। I don't think so किसी को ज्यादा प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि देखिए जैसे ही आप लेन में घुसोगे ना तो बहुत ही सिंपल तरीका, शॉप नंबर 196 से एक्सपोर्ट लेन स्टार्ट होती है और 137 पे खत्म होती है। वो पूरी की पूरी एक्सपोर्ट लेन है। गेट नंबर तीन से आपको एंट्री लेके राइट लेना और जो फर्स्ट रो है उसको एक्सपोर्ट लेन बोलते हैं। बहुत ईजी वे था एक्सपोर्ट लेन तक पहुंचने का। I hope आपको चीजें समझ आई होंगी, प्राइस समझ आ गए होंगे। टॉप ये सब दो सौ ढाई सौ रुपए वाले हैं, कोई भी दो सौ ढाई सौ से ज्यादा महंगा टॉप नहीं है। और इसी शॉप के बाहर दो सौ दो सौ रुपए में स्कर्ट्स भी थी। एक्सपोर्ट लेन में काफी अच्छे आपको ना ब्लेजर्स देखने को मिलेंगे। ब्लेजर्स में कलरफुल आपको ब्लेजर मिल जाएंगे। ब्लैक में भी काफी अच्छे ऑप्शन थे, एच एन एम, ज़ारा, ये सब ऑप्शंस आपको यहाँ पे ब्लेजर्स में ब्रांड के देखने को मिलेंगे। नीचे वाला पीच कलर का था, उससे पीछे वाला जो था ना वो भी बहुत अच्छा था, पेस्टल ग्रीन कलर था और जो इनका प्राइस था वो थ्री फिफ्टी रुपीज ईच था। काफी अच्छे आपको कलर देखने को मिलेंगे और ये ब्लेजर ना समर विंटर आप दोनों में कैरी कर सकती हो। लेवेंडर कलर में आपको ये मैंगो ब्रांड का ब्लेजर मिल जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज की रेंज में। ये शॉर्ट वाले ब्लेजर नहीं है, ये थोड़े लॉन्ग वाले ब्लेजर थे। सेम शॉप पे जो शर्ट्स थी वो भी काफी अच्छी थी टू फिफ्टी रुपीज की रेंज में। ऊपर वाले शॉर्ट वाले ब्लेजर है, नीचे वाले लॉन्ग वाले हैं। प्रिंट में आपको इस तरीके की शर्ट देखने को मिलेंगी। शर्ट भी काफी अच्छी थी, प्रिंट बहुत ज्यादा मिल जाते हैं। विद बेल्ट विदाउट बेल्ट आप दोनों ही तरीके से इनको पहन सकते हो, ट्राई कर सकते हो, एक नया लुक क्रिएट कर सकते हो। ये व्हाइट शर्ट भी अच्छी थी, कॉलर पे थोड़ा सा डिजाइन बना हुआ था, एम्ब्रॉयडरी का काम था, बट पिंक वाली मुझे ज्यादा पसंद आई थी। तो हमेशा कुछ कुछ अट्रैक्टिव चीजें ढूंढे और आपको चीजें ऑब्वियसली मिलेंगी अगर आप सही लोकेशन पे गए हो तो। आपको चीजों का प्राइस का आइडिया लग गया। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि मैं आपको जो चीजें दिखाती हूँ वो कैसी लगती है।